अर्विंद केजरीवाल की सरकार के खिलाफ एक बहुत बड़ा राजनेतिक शड्यनति प्लान किया जाता है हमें विश्वस्निय सूतरों से पता चला है कि आने वाले कुछ दिनों में केंद्र सरकार भारतिय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाने वाली है इसके कई संके पिछले कुछ दिनों से दिख रहे हैं अर्विंद केजरीवाल की सरकार के खिलाफ एक बहुत बड़ा राजनेतिक शड्यंत्र प्लान किया जा रहा है हमें विश्वस्निय सूतरों से पता चला है कि आने वाले कुछ दिनों में केंद्र सरकार भारतिय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्र पती शासन लगाने वाली है इसके कई संकेत पिछले कुछ दिनों से दिख रही है हम पिछले कई दिनों से देख रही है कि दिल्ली में किसी भी अफसर की पोस्टिंग नहीं हो रही है जो IAS अफसर है उनकी पोस्टिंग MHA द्वारा कंट्रोल होती है लेकिन पिछले कई महीनों से किसी भी सीनियर IAS अफसर की पोस्टिंग दिल्ली में नहीं हो दूसरी बात दिल्ली के अंदर कई विभाग खाली है वहाँ पर अफसर पोस्टिंग नहीं है लेकिन फिर भी दिल्ली के अंदर किसी भी अफसर को नहीं लगाया जा रहा तीसरी बात LG साहब पिछले एक हफ़ते से MHC को बार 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 बिना किसी कारण के दिल्ली सरकार को लेके चिठियां लिख रहे हैं कहते हैं कि मंतरी गण मीटिंग में नहीं आते कहते हैं कि मुझे चर्चा करनी है वो मैंने मीटिंग पे बुला रहा हूँ यह मीटिंग में नहीं आ रहे हैं यह वही LG साहब है जो कोट में खड़े होके कहते हैं कि जी ट्रांसफर्ट सब्जिक्ट है मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है तो जब आप court में कहते हैं कि आपका पानी के मुद्दे से pollution के मुद्दे से कोई लेना देना नहीं है जब वो transferred subject है तो आप MHA में उसके बारे में चिटी क्यों लिख रहे हैं चौथा दिल्ली सरकार के अफसरों ने model code of conduct का बहाना बना कर किसी भी meeting में आना बंद कर दिया है चाहे वो कितने ही important मुद्दे पर हो आखरी चीज हमने देखा कि किस तरह से एक 200 साल पुराने case को उठा कर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल के निजी सचेव को बरखास्त कर दिया तो ये सारे लक्षन दिखा रही है कि एक बहुत बड़ी साजिश हो रही है दिल्ली की सरकार को गिराने की साजिश हो रही है अर्विंद केजरीवाल की सरकार को गिराने की साजिश हो रही है और दिल्ली में राश्ट्रपती शासन लगाने की साजिश हो रही है